आयुष्मान भारत योजना, जिसे 23 सितंबर 2018 को पूरे भारत में लागू किया गया था, इस योजना का मुख्य उद्देश्य आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को स्वास्थ्य बीमा मुहैया कराना है। अब जिन लोगों का नाम आयुष्मान लिस्ट में नहीं है और जो अपनी आयुष्मान लिस्ट में अपनी फैमिली मेंबर के नाम ऐड करवाना चाहते हैं, वह करवा सकते हैं। बस शर्त है आप इस योजना के लाभ लेने के लिए पात्र हों, तभी आपका नाम ऐड हो सकेगा। तो चलिए इसके लिए आपको करना क्या होगा इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आपको आ जाना है इस वाली वेबसाइट पर, आपको जो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां पर क्लिक कर डायरेक्ट यहां पर भी आ सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपको रजिस्टर्ड your grievance का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो हम इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको पीएमजेवाई वाला ऑप्शन नजर आ जाएगा, तो आपको पीएमजेवाई वाला ऑप्शन ले लेना है और रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने ग्रीवेंस फॉर्म आ जाएगा जिसको आपको भरना होगा। तो यहाँ पर सबसे पहला जो ऑप्शन है ग्रीवेंस बाय, तो यहाँ पर आपको बेनिफिशियरी वाला ऑप्शन ले लेना है। वैसे तो काफ़ी सारे ऑप्शन नजर आ रहे हैं, पर आपको यहाँ पर बेनिफिशियरी वाला ऑप्शन ले लेना है। दूसरे ऑप्शन में आपको यहाँ पर रिक्वेस्ट वाला ऑप्शन लेना होगा। हम कंप्लेंट वगैरह कुछ नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं, तो रिक्वेस्ट वाला ऑप्शन आपको ले लेना है। इसके बाद दूसरे ऑप्शन में आपको यहाँ पर नो कर देना है और फिर लास्ट वाले ऑप्शन में भी आपको नो कर देना है। तो यहाँ पर भी हम नो कर देते हैं। यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन में नो हट गया है, तो फिर से यहाँ पर नो पर हम क्लिक कर देते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर बेनिफिशियरी का नाम डालना होगा, यानी कि आपको अपना नाम डालना है। इसके बाद आपको यहाँ पर जेंडर चुन लेना है, मेल फीमेल जो भी है भाई। इसके बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ और कॉन्टैक्ट नंबर ये आपको यहाँ पर भर देना होगा। इसके बाद अपना स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और यहाँ पर आपको जो है अपना एड्रेस और ईमेल एड्रेस दोनों आपको भर देना है। अगर आपके पास ईमेल एड्रेस नहीं है तो आप इस वाले ऑप्शन को छोड़ सकते हो। इसके बाद यहाँ पर ग्रीवेंस अगेंस्ट का ऑप्शन मिलेगा, यानी कि आप किसके विरुद्ध शिकायत दर्ज करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर अदर वाला ऑप्शन ले लेना है। हम किसी के विरुद्ध शिकायत दर्ज नहीं करना चाहते, हम सिर्फ यहाँ पर रिक्वेस्ट करना चाहते हैं। इसके बाद इस वाले ऑप्शन में आपको add name in Ayushman Bharat beneficiary list इतना आपको टाइप कर देना है। इसके बाद आपको अपना स्टेट चुन लेना है यहाँ पर, तो हम यहाँ पर हमारा स्टेट चुन लेते हैं। इसके बाद हम डिस्ट्रिक्ट चुन लेते हैं, हमारा जिला आपको यहाँ पर चुन लेना है। इसके बाद फिर से आपको यहाँ पर जो है add name in Ayushman Bharat beneficiary list इतना आपको यहाँ पर इसे कॉपी कर कर पेस्ट कर देना है। इसके बाद आपको डिस्क्रिप्शन में 300 शब्दों में कुछ लिखना होगा, जैसे कि आप यहाँ पर रिक्वेस्ट कर कर लिख दें कि सर हम जो है बीपीएल कार्ड के अंतर्गत आते हैं और हमारी सालाना इनकम एक लाख रुपए से कम है, तो सर इस वजह से हमारा जो नाम है वो आप आयुष्मान लिस्ट में जोड़ दें। इस तरह से आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में लिख दें। इतना लिखने के बाद आपको जो है यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करना होगा। अब डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या अपलोड करना है आपको वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको यहाँ पर जो है पीडीएफ, एक्सेल।
फ़ाइल में आप अपलोड कर सकते हो, जेपीजी फ़ाइल में अपलोड कर सकते हो। तो आप अपना यहाँ पर बीपीएल कार्ड, आय प्रमाण पत्र, समग्र आईडी वगैरह अपलोड कर सकते हो। दूसरे ऑप्शन में आप यहाँ पर ऑडियो में भी अपलोड कर सकते हो। तो यहाँ पर अभी हम जो है पीडीएफ फॉर्मेट में आधार कार्ड, समग्र आईडी और बीपीएल कार्ड अपलोड कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पर साइड में एक और ऑप्शन है ऑडियो और वीडियो का। आप रिकॉर्ड कर कर भी अपनी आवाज़ या फिर वीडियो रिकॉर्ड कर कर भी यहाँ पर अपलोड कर सकते हो, जिसमें कि आप रिक्वेस्ट कर सकते हो और अपनी पूरी स्थिति बता सकते हो। इसके बाद आपको डिक्लेरेशन वाले ऑप्शन पर टिक करना होगा और यहाँ पर सबमिट करना होगा। इसके पहले आप अपनी डिटेल्स फिर से एक बार चेक कर लें, ठीक है। अगर आपको डिटेल्स सही लगे तो भाई आप यहाँ पर सबमिट कर दें। सबमिट करने के बाद यहाँ पर आपके मोबाइल पर एक मैसेज आएगा जिसे आपको यहाँ पर सबमिट करना होगा। एक ओटीपी आएगा, वो आपको यहाँ पर डालना होगा और सबमिट करना होगा। इसके बाद आपका जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। यूजीएन नंबर आपको मिल जाएंगे, इसे आप यहाँ पर कॉपी कर लें या फिर ओके पर क्लिक कर दें, जिसके बाद आपने जो फॉर्म भरा है वो आपको एक बार फिर से नज़र आ जाएगा। इसमें सारी डिटेल्स रहेंगी, आप इसे प्रिंट कर लें। प्रिंट करने के बाद आप जो है इस फॉर्म को ट्रैक भी कर सकते हो कि आपके जो फॉर्म आपने भरा है इसकी क्या स्थिति अभी तक रही है। तो सब इसके लिए आपको करना क्या होगा, तो फिर से आपको जो है यहाँ पर होम पेज पर आ जाना है। वैसे आप जो है इस तरह से तो अपना फॉर्म यहाँ पर कंप्लीट भर सकते हो। भरने के बाद अब आप ट्रैक कैसे कर सकते हो, तो फिर से हम जो है यहाँ पर होम पेज पर आते हैं और यहाँ पर आपको जो है ट्रैक वाला ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। तो इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर जो आपने यूजीएन नंबर अभी कॉपी किया था वो नंबर आपको यहाँ पर डालना होगा और सबमिट करना होगा। सबमिट करने के बाद फिर से आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी फिर से आपको यहाँ पर डालना है और सबमिट कर देना है। ओटीपी सबमिट करने के बाद आपको जो है आपकी स्थिति इन यहाँ पर नज़र आ जाएगी। आप इस तरह से मतलब अपने एप्लीकेशन को यहाँ पर ट्रैक कर सकते हो, सारी डिटेल्स फिर से आपको नज़र यहाँ पर आ जाएगी। तो इस तरह से आप अपने एप्लीकेशन को यहाँ पर ट्रैक भी कर पाओगे। और इससे संबंधित कोई भी क्वेश्चन आपके मन में हो तो कमेंट करें दोस्तों, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें, ताकि इसी तरह की और वीडियो और इन्फॉर्मेशन आपके लिए मैं लाता रहूँ। और लास्ट में इतना ही कहूँगा कि जो लोग पात्र हैं सिर्फ वही लोग इस फॉर्म को फिल करें, दूसरे लोग फिल ना करें। तब तक के लिए धन्यवाद।